हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है and welcome to next video of pandas series. So पिछले वीडियोस में हमने देखा था कि कैसे हम सीएसवी फाइल से डेटा को रीड कर सकते हैं। हमने ये भी देखा था सीएसवी फाइल क्या होता है और एक सीएसवी फाइल हमने क्रिएट भी किया था जिसका नाम था data dot C S V, right. और उस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि बताया था किस तरीके से इस फाइल को आप Jupyter Notebook में ओपन करोगे। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उस वीडियो को देख लो। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। जो कल मैंने फाइल ओपन किया था पांडास डेमो, उसी को वापस मैं ओपन करता हूँ, राइट। ये हमारा एडिटर, कुछ सेकंड लगेगा इसमें, अगेन आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये ओपन हो गया। ये हमने कल करके देखा था, ठीक है। सीएसवी फाइल में जो डेटा है उसको रीड डॉट सी एस वी से हमने रीड किया, वो डीएफ में स्टोर हो गया, फिर डीएफ को हमने यहाँ पे प्रिंट करके देखा था। आज हम रियल डेटा पे वर्क करने जा रहे हैं, तो ये पूरा मैं हटा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं कुछ रियल डेटा डाउनलोड करता हूँ। तो कहाँ से डाउनलोड करूँगा? आप चाहो तो Stack Overflow से, स्टैक, Stack Overflow हर साल survey result, okay just a minute, survey result publish करता है, तो आप वहां से डेटा डाउनलोड कर सकते हो। तो ये देखो Stack Overflow, यहाँ पे ये हर साल का देखो यहाँ पे सर्वे है। मैं 2019 का डेटा उठाता हूँ, ये हमारा पूरा डेटा है, इसको डाउनलोड कर लेते हैं हम, इसको डाउनलोड कर लेते हैं। सो ये हमारा यहाँ पे नीचे देख सकते हो डेवलपर सर्वे डाउनलोड हो चुका है। इसको देखने के लिए हम डाउनलोड फोल्डर को ओपन करते हैं अपने कंप्यूटर में, डाउनलोड्स, और ये देखो डेवलपर सर्वे 2019। इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। एक्सट्रैक्ट मैं डेस्कटॉप पे कर लेता हूँ, एक्सट्रैक्ट टू मैं देता हूँ डेस्कटॉप, और डेस्कटॉप पे जो मेरा पांडास डेमो फोल्डर है इसी में मैं कर लेता हूँ सेलेक्ट, और इसको अब मैं कट कर देता हूँ। पांडास डेमो फोल्डर को हम ओपन करते हैं। ये देखो हमारा डेवलपर सर्वे रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है 2019। इसमें कौन कौन सी फाइल है, मैकॉक्स, इस फोल्डर से कोई मतलब नहीं है, इसको डिलीट कर दो, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे कुछ फाइल है readme 2019.txt, basically इसमें दिया हुआ है किस तरीके से डेटा को यूज करना है। हमारे, हमें मेन जिस फाइल से मतलब है वो हमारा कौन सा है, सर्वे रिजल्ट पब्लिक डॉट सी एस वी, इस फाइल से मतलब है। इसमें पूरा का पूरा डेटा है जो कि कॉमा से सेपरेटेड है क्योंकि ये सी एस वी फाइल है, ठीक है। अगर इसको आप ओपन करोगे तो देखोगे बहुत सारे वैल्यूज होंगे जो कॉमा से सेपरेटेड होंगे। अगर सी एस वी फाइल नहीं पता क्या होता है तो जाके पुराना वीडियो देख लो, जिसका लिंक मैं दे रखा हूँ ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में। और यहाँ पे सर्वे रिजल्ट स्कीमा, इसका मतलब क्या है, अब देखो अगर इस फाइल को आप ओपन करोगे तो बहुत सारे इसमें <clears throat> कॉलम होंगे, ठीक है। तो हर कॉलम एक क्वेश्चन का आंसर है इस सर्वे में, तो कौन सा कॉलम किस क्वेश्चन को रिप्रेजेंट करता है वो इस फाइल में दिया हुआ है। तो अभी हम लोग डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे। इसको मैं कट कर देता हूं, चूंकि वो फोल्डर हमारा कहाँ सेव है, सर्वे रिजल्ट वाला, पांडास डेमो में, ठीक है। यहाँ देखो, और पांडास डेमो फोल्डर को मैंने किस में ओपन किया हुआ है, Jupyter Notebook में। तो यहाँ पे मैं पांडास डेमो को ओपन करता हूँ और ये देखो पांडास डेमो डेवलपर सर्वे 2019, ये फोल्डर हमारा यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। सो चलते हैं अपने एडिटर में हम, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले डेटा को रीड करना है। तो कैसे रीड करेंगे, हम लिखेंगे पहले पांडास को इंपोर्ट करेंगे। So import pandas as pd। मैं थोड़ा सा इस चीज़ को आसान कर देता हूँ। जो हमारा फोल्डर है डेस्कटॉप पे हमारा पांडास डेमो, और इस फोल्डर का मैं नाम चेंज कर देता हूँ। इसका नाम मैं कर देता हूँ सिंपल डेटा। ओके, मैं सिंपल इसका नाम मैंने डेटा कर दिया। ओके, सो मैंने पांडास को इंपोर्ट कर लिया पीडी नाम से। अब हमें डेटा को रीड करना है, तो कैसे करेंगे, रीड सीएसवी। अब ये मेथड है, किसका मेथड है, पांडास का, यानी हम लिखेंगे pd डॉट रीड सीएसवी। और डेटा कहाँ से रिजल्ट रीड करना है, मैंने बताया था ना, वापस चलते हैं। ये देखो, ये डेटा फोल्डर के अंदर ये जो सर्वे रिजल्ट्स पब्लिक डॉट सीएसवी है, इसी से डेटा में रीड करना है। तो ये कहाँ है, डेटा फोल्डर के अंदर। तो हम लिखेंगे डेटा, ठीक है, उसके बाद क्या नाम था, सर्वे, ये देखो survey results public dot C S V, survey underscore results underscore public dot C S V. अब रीड डॉट सी एस वी क्या करेगा, ये पूरा डेटा रीड करेगा और डेटा फ्रेम के फॉर्म में रिटर्न कर देगा। तो मैं डी एफ ले लेता हूँ, डेटा फ्रेम का शॉर्ट। डेटा फ्रेम क्या होता है मैं बात करूंगा आने वाले वीडियोज में डिटेल में उसके बारे में। शिफ्ट एंटर, हमारा रन कर गया। अब हमें आउटपुट देखना है तो सिंपली लिखो डी एफ, ये देखो हमारा पूरा डेटा यहाँ पे शो कर देगा। ये कुछ टाइम, हाँ ये देखो डेटा हमारा पूरा आ गया, ठीक है। ये देखो यहाँ पे टोटल अगर देखोगे तो ये सारे हमारे रो हैं। रिस्पोंडेंट एक रो है, main branch, hobbyist, open source, open sourcer, employment, country, student, ये सारे रो हैं, <clears throat> सॉरी ये सारे कॉलम हैं। ये देखो और ये सारे क्या है हमारे रो है, ये सब रो है, ठीक है। तो टोटल कॉलम कितने हैं? अब ये देखो कॉलम बहुत ज़्यादा है, यहाँ देखो बीच में ट्रिपल डॉट दिख रहा है ना, यहाँ पे ये डॉट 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 बीच में कर दिया है, क्योंकि सारे रो शो नहीं कर सकता, क्योंकि ये पूरा सर्वे रिजल्ट है Stack Overflow का। रो बहुत ज़्यादा है और कॉलम भी बहुत ज़्यादा है, तो ये देखो बीच में ऐसे ट्रिपल डॉट करके कर दिया है, मतलब इसको कॉन्कैट कर दिया है, पूरा शो नहीं कर रहा है। अगर हम ये देखें तो रो देख रहे हो, ये देखो कॉलम, रो और कॉलम भी बहुत ज़्यादा है, पूरा ऑब्वियस सी बात है शो नहीं कर सकता। अगर तुम्हें जानना है टोटल कितने रो और कितने कॉलम है तो सिंपल है, df जिसमें हमारा डेटा है dot shape S H A P E shift enter, ये देखो 88,803 हमारे टोटल रो हैं और टोटल कॉलम कितने हैं 85। अब ऑब्वियस सी बात यहाँ पे सारा शो नहीं करेगा, कॉन्कैट करके ही शो करेगा, ठीक है। सो I hope कितना क्लियर हो गया होगा कि ये किस तरीके से काम करता है। इसके अलावा अगर और इंफॉर्मेशन चाहिए हमें रो और कॉलम के बारे में तो हम लिख सकते हैं df dot info। देखो अब df dot info क्या करेगा, हर कॉलम के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन दे देगा। जैसे ये देखो मैं दिखाता हूँ, ये जो पहला कॉलम क्या है, रिस्पोंडेंट, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे, ये देखो पहला कॉलम जीरो रिस्पोंडेंट। अब इसके बारे में पूरा डिटेल है, मतलब उस कॉलम का टाइप क्या है तो I N T sixty four, ठीक है, काउंट क्या है नॉन नल, ठीक है, ये सारा डिटेल दे दिया। दूसरा कॉलम देखो यहाँ पे क्या है, मेन ब्रांच, तो यहाँ पे देखो मेन ब्रांच, ये किस टाइप का है, ऑब्जेक्ट। बेसिकली ऑब्जेक्ट का मतलब स्ट्रिंग टाइप समझ लो अभी के लिए। ये अलग अलग डेटा टाइप तुम्हें दिखेगा, आगे मैं पूरा एक डेटा टाइप का वीडियो बनाऊंगा, जैसे फ्लोट 64 ये सारे, ठीक है, मैं डेटा टाइप पे पूरा आगे वीडियो बनाऊंगा। तो बेसिकली df dot info क्या करेगा, जितने कॉलम है हर कॉलम का टोटल कितने कॉलम है वो बता देगा। देखो यहाँ पे 84 कॉलम टोटल, ठीक। इसके साथ हर कॉलम का टाइप क्या है वो भी बता देगा, ठीक है, ये सारे डिटेल्स हमको बता देगा। सो I hope इतना क्लियर हो गया होगा। ओके, अब एक चीज यहाँ पे देखो, यहाँ पूरा कॉलम हमें शो नहीं कर रहा है, दिख रहा है ना, यहाँ पे सिर्फ कितना कॉलम शो कर रहा है, ये देखो हार्डली 10 से 15 कॉलम शो कर रहा है, और बीच में क्या कर रहा है, कॉन्कैट कर दे रहा है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है पूरा शो करेगा तो बहुत ज्यादा डेटा यहाँ पे हो जाएगा। बट हम चाहें तो Jupyter Notebook की सेटिंग चेंज करके पूरा कॉलम हम देख सकते हैं। कैसे करेंगे? सो, बहुत सिंपल है, यहाँ पे मैं एक सेल ऐड करता हूँ, मुझे सेल ऊपर ही ऐड करना पड़ेगा, मैं इसके नीचे एक सेल ऐड कर देता हूँ, ये प्लस पे क्लिक करो सेल ऐड हो जाएगा। और इसमें हम सेटिंग चेंज करने के लिए लिखेंगे, किसका सेटिंग चेंज करना है, पांडास का, Jupyter Notebook में, तो हम लिखेंगे पीडी। पांडास को हमने किस नाम से इंपोर्ट किया है, पीडी नाम से, तो पीडी डॉट फिर लिखेंगे हम सेट ऑप्शंस, सेट ऑप्शन, और फिर सेट ऑप्शन में हम देंगे display max column, display dot max column, C O L O U M N, I hope spelling यही है, नहीं गलत मैंने कर दिया, C O L U M N, ठीक है। और फिर कॉमा, कितना रो देखना चाहते हो, हम टोटल 85 जितने रो है देखना चाहते हैं, तो इसको शिफ्ट एंटर, ठीक है। अब डीएफ को रन करते हैं, देखो अब देखो ये सारा हमारा रो शो, शो कर दिया, ठीक है। ये देखो, सॉरी रो बोल रहा हूँ मैं, सारा कॉलम हमारा शो कर दिया। ये देखो मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ कि पूरा डेटा दिखे। ये देखो पूरा हमारा, ठीक है। अब हमारा ये पूरा कॉलम शो कर रहा है। इसी तरीके से चाहे तो हम सेटिंग चेंज करके पूरा रो भी देख सकते हैं, ठीक है। बट ऑब्वियस सी बात है रो बहुत ज़्यादा है, टोटल रो कितने हैं ये देखो 88,883 है, तो देखने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली डेटा में से कुछ रो का हम रिकॉर्ड निकालते हैं जो हमें देखना होता है। जैसे मान लो तुम्हें टॉप के, मैं इसको यहाँ पे आते हैं हम, मान लो तुम्हें टॉप के 10 रो देखने हैं, 5 रो देखने हैं, तो पूरा डेटा जो है ऊपर के 5 रिकॉर्ड तुम्हें देखने हैं। हर रो को एक रिकॉर्ड बोलते हैं, क्योंकि एक रिकॉर्ड, हर रो क्या है, किसी इंडिविजुअल का रिकॉर्ड है। अब इस चीज को ध्यान से समझो, ये जो डेटा है यहाँ पे जो कॉलम है, हर कॉलम किसी ना किसी क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। हर कॉलम किसी ना किसी क्वेश्चन का आंसर है। बेसिकली एक रो एक रिकॉर्ड है, मतलब किसी एक पर्सन ने आंसर दिया है। सर्वे क्या होता है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कोई उसका आंसर देता है। सो हर रो क्या है, किसी एक पर्सन के आंसर से, और कॉलम क्या है, अलग अलग क्वेश्चन। तो ये पहला है रिस्पोंडेंट, मतलब रिस्पोंडेंट नंबर यहाँ पे, फिर मेन ब्रांच मतलब उस इंसान के बारे में पूछा गया है, फिर ये हॉबिस्ट कॉलम में क्या क्वेश्चन पूछा गया है, ओपन सोर्सर में क्या क्वेश्चन पूछा गया है इस कॉलम के लिए। तो अगर ये सारा जानना है कि कौन सा कॉलम किस क्वेश्चन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसके लिए देखो एक और फाइल जो मैंने बताया था, survey result schema dot C S V, इसमें डिटेल दिया है कि हर कॉलम किस क्वेश्चन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर इसको देखना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपल है, अगेन हमें, मैं यहाँ पे लिख दे एक वेरिएबल ले लेता हूँ डी एफ स्कीमा, और फिर वही रीड करना है तो कैसे रीड करेंगे, P D dot read C S V, P D dot read C S V, और हमारा फाइल कहाँ पे है, डेटा फोल्डर में, सो डेटा, और इसका नाम देख लो क्या है, survey result schema, right, survey results schema. तो आते हैं यहाँ पे, हम लिखेंगे सर्वे अंडरस्कोर रिजल्ट्स और फिर schema, so S C H E M A dot C S V, इसको रन करते हैं। अब डी एफ स्कीमा को हम रन करते हैं, डी एफ स्कीमा, ये देखो आ गया। सो देखो टोटल 85 हमारे यहाँ पे रो, क्योंकि 85 रो अब क्यों हो गया, क्योंकि बेसिकली ये सारे कॉलम नेम है, ठीक है। तो टोटल कॉलम कितने थे, 85 थे ना, तो अब हर कॉलम का रिकॉर्ड रो में दिया है, तो इसलिए 85 रो हो गए हैं, कंफ्यूज मत होना। तो देखो पहला कॉलम क्या है, रिस्पोंडेंट, और ये बेसिकली इस कॉलम में क्वेश्चन क्या पूछा गया था, ये बेसिकली आई रिस्पोंडेंट आईडी है, सबको एक आईडी दिया गया 1 2 3 4। तो इसीलिए यहाँ पे देखोगे ऊपर जो हमारा डेटा है, तो देखो रिस्पोंडेंट में क्या है, सबका आईडी 1 2, ठीक। आई होप क्लियर हो गया होगा इतना। सो, अब आते हैं दूसरा कॉलम क्या है, मेन ब्रांच। मेन ब्रांच में क्वेश्चन पूछा गया है which of the following options best describe you, ठीक है। पूरा क्वेश्चन ये नहीं दिखा रहा है, कॉन्कैट कर दिया है, मैं आगे बताऊंगा पूरा क्वेश्चन कैसे देख सकते हैं। तो देखो इसका आंसर इसे देखोगे लोगों ने आंसर दिया है, जैसे फर्स्ट पर्सन आंसर दिया I am a student who is learning to code, second person answer दिया I am a student who is learning, third person answer दिया I am I am not primary developer but I write code, okay. So वापस आते हैं यहाँ पे, थर्ड कॉलम क्या है, हॉबिस्ट। इसमें बेसिकली हॉबिस्ट कॉलम का मतलब इस क्वेश्चन का आंसर है do you code as a hobby. तो देखो यहाँ पे लोगों ने अपना आंसर दिया होगा हॉबिस्ट कॉलम में, देखो yes no. So I hope clear हो गया होगा क्या हो रहा है, ओके। चलो अब आते हैं। अब अगर मान लो तुम्हें सिर्फ ऊपर के 5 रिकॉर्ड देखने हैं, जो डेटा है तुम्हारा ऊपर के 5 रिकॉर्ड देखने हैं, तो उसके लिए डेटा किसमें, डीएफ में ना, तो डीएफ डॉट, और उसके लिए हमारे पास एक मेथड है पांडास का हेड, तो हम लिखेंगे head parenthesis open close, right. इसको रन करते हैं, ये देखो हमारा सिर्फ 5 रिकॉर्ड शो कर रहा है। आई होप समझ में आ गया होगा। सो, हमारा 5 रिकॉर्ड यहाँ पे शो कर दिया, देख रहे हैं 0 1 2 3 4, ठीक है। अगर सपोज तुम्हें टॉप के 10 देखने हैं रिकॉर्ड रो, तो यहाँ पे हेड में वैल्यू क्या पास कर दोगे, 10, शिफ्ट एंटर, ये देखो हमें 10 रिकॉर्ड ऊपर से 10 रिकॉर्ड शो कर दिया, ठीक है। देखो इन 9 तक जा रहा है क्योंकि 0 से स्टार्ट हो रहा है। आई होप समझ में आ गया होगा, ठीक है। अच्छा सपोज अगर हमें नीचे के 5 रिकॉर्ड देखने हैं तो, तो वो भी बहुत सिंपल है। यहाँ पे सिंपल हम लिखेंगे D F dot tail, T A I L, ये भी एक मेथड है हमारे पांडास का, शिफ्ट एंटर, ये देखो नीचे के 5 रिकॉर्ड, देखो eight eight triple eight seven eight triple eight seven nine triple eight eight zero triple eight eight one triple eight eight two ठीक। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि हमारा टेल और हेड किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से हम अलग अलग रिकॉर्ड को देख सकते हैं। तो ये हमारा रियल डेटा है जो मैंने डेवलपर सर्वे से डाउनलोड किया और हम लोग आगे इसी डेटा पे वर्क करने वाले हैं, ठीक। क्योंकि जैसे मैंने पिछले वीडियो में एक छोटा सा सीएसवी फाइल खुद से बना लिया था और उस पर हम लोग लोगों ने पहला वीडियो देखा था, तो उस तरीके से मैं नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि आगे आने वाले इसी तरीके से तुम बड़े डेटा पे काम करने वाले हो, ठीक है। तुम्हें ऐसे छोटे डेटा नहीं मिलेंगे जिसमें शायद तीन चार कॉलम हो या दो तीन रो हो। तुम ऐसे बड़े डेटा पे काम करने वाले हो, इससे इंफॉर्मेशन निकालोगे, इस डेटा को एनालाइज करोगे, तो उसी पे सीखते हैं, ज़्यादा बेटर है। चाहे तुम स्कूल स्टूडेंट हो या कॉलेज स्टूडेंट हो या प्रोफेशनल हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। So thank you for watching this video. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग डेटा फ्रेम के बारे में बात करेंगे। सो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.